दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे net working capital और fund flow के जुगलबंदी के बारे में। अगर आप हमारे साथ अंत तक बने रहते हैं तो जानेंगे balancesheetanalysis के दो मुख्य हिस्से यानी कि net working capital और fund flow कैसे एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। फ्लो ऑफ फंड्स के चार ऐसे नियम जिससे आप net working capital पे असर निर्धारित कर सकते हैं। Net working capital और fund flow statement के बारे में हम लोग पहले ही चर्चा कर चुके हैं। अगर आपने हमारे net working capital और fund flow के tutorials नहीं देखे हैं तो ये वीडियो देखने के बाद उसे जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आइडियल केसेस में करंट लायबिलिटीज को लेकर कंपनियों को क्या करना चाहिए? जी हां, बिल्कुल सही सोचा, current liability ideally current asset में निवेश होनी चाहिए और लॉन्ग टर्म सोर्सेस निवेश होनी चाहिए लॉन्ग टर्म एसेट्स में, राइट? सिर्फ इतना ही नहीं, लॉन्ग टर्म यूजेस को लॉन्ग टर्म सोर्सेस के द्वारा फंडिंग करने के बाद भी कुछ पैसा बचना चाहिए ताकि उसे करंट एसेट में मार्जिन के तौर पे निवेश किया जाए। इस मार्जिन को ही हम लोग प्यार से net working capital बुलाते हैं। लेकिन हकीकत में हमेशा क्या ऐसा होता है? बैंक से मिली Working Capital Fund के कुछ हिस्से से अगर कंपनी ने फिक्स्ड एसेट जैसे कि land and building, machineries etcetera खरीदने में खर्च कर दी या फिर अपने एसोसिएट या ग्रुप कंपनियों में निवेश करके बना दिया नॉन करंट एसेट, तो net working capital बन सकती है नेगेटिव। सिर्फ इतना ही नहीं, कंपनी अगर सालों साल लॉस में चल रही है, उसके टेंजिबल नेटवर्थ कम हो जाने के कारण भी net working capital नेगेटिव बन सकती है। अब net working capital क्यों नेगेटिव बनी, ये समझने के लिए आपका नजर जाना चाहिए fund flow statement के ऊपर। देखिए, जैसे कि हम डिस्कस कर रहे थे, कंपनी ने शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज से लॉन्ग टर्म एसेट्स खरीद ली, मतलब लॉन्ग टर्म एसेट्स जितने बने उतने की लॉन्ग टर्म फंड्स उसके पास नहीं थी। इस वजह से लॉन्ग टर्म फंड्स के शॉर्टफॉल साफ नजर आ रहा है। लेकिन ये क्या, NWC जितने हद तक नेगेटिव थी, diversion तो उससे ज्यादा है। मामला ऐसा है कि पिछले साल यानी कि 2017 में NWC was 31.98 lakhs, 2018 में ये रकम गिर के 49.50 लैक्स तक नेगेटिव हो गई। तो दोनों के अंतर कितने हुए? 49.50 प्लस 31.98 यानी कि 81.48 lakhs. See, this amount matches with shortfall in long term sources.
आपको याद दिला दूं, fund flow statement आपको मूवमेंट ऑफ फंड बताती है, ना कि exact value. Negativity in NWC for a particular year does not mean funds were diverted in that year only. It might be so that NWC was already negative and in that particular year, although it continues to remain negative, but actually it improved due to infusion of long-term funds. जैसे कि इस एग्जाम्पल में फाइनेंशियल ईयर 2020 में हुई है। फाइनेंशियल ईयर 2020 में NWC minus one eighty seven point two seven lakhs तो है, लेकिन इस साल फंड डाइवर्टेड नहीं की गई, बल्कि कंपनी ने टर्म लोन लेकर स्थिति को संभालने की कोशिश की थी। दूसरे उदाहरण पे अगर नजर डालें तो 2019 में NWC को 2018 के मुकाबले बेहतर होते हुए देखकर आप खुश हो गए। कंपनी वालों ने भी आपको समझाया कि उनके लॉन्ग टर्म डेफिसिट अब पूरी तरह सुधर चुकी है। बैंक से अगर थोड़ा एनहेंसमेंट मिल जाए तो अगले साल उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। Fund flow statement को थोड़ा करीब से देखने के बाद यह पता लगता है कि NWC तो इंप्रूव हुई almost 73.07 lakhs, but the entire sum was brought by the company by selling its fixed asset. जी हां, हम उसी फिक्स्ड एसेट के बारे में बोल रहे हैं जो खरीदने के लिए आपने लोन दे रखे हैं। अगर आप हमारे NWC tutorial देखे हैं तो, तो आपको पता होगा कि मैथमेटिकली ये कैसे मुमकिन है। हमें यकीन है आपके पास जितने भी कस्टमर लोन या रिन्यूअल के लिए आते हैं उन सबके फाइनेंशियल्स एकदम चकाचक है, किसी में कोई बुराई नहीं। लेकिन मेरा ऐसा किस्मत कहा। खैर छोड़िए वो बात। अब हम जानेंगे फ्लो ऑफ फंड्स के चार ऐसे नियम जिससे आप NWC पे असर निर्धारित कर सकते हैं। रूल नंबर 1, अगर फंड्स के हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हुई तो NWC में कोई अंतर नहीं दिखाई देगी। उदाहरण स्वरूप, अगर कंपनी ने अपने इक्विटी से फिक्स्ड एसेट खरीदी फिर भी इसे फ्लो ऑफ फंड्स माना जाएगा, लेकिन इससे NWC के ऊपर किसी भी प्रकार के असर नहीं दिखाई देगी। रूल नंबर 2, अगर एक ही किस्म के सोर्सेस या लायबिलिटीज में फेरबदल हुई फिर भी NWC रहेगी unaltered. For example, if a company avails cash credit limit from your bank and pays back its creditor, this transaction will not affect its NWC. Rule number 3, assets या लायबिलिटीज दोनों साइड्स में दो ग्रुप्स के अंदर अगर वर्टिकल मूवमेंट हुई तो उसे भी हम लोग फ्लो ऑफ फंड्स मानेंगे और ऐसे हालात में NWC पे असर साफ दिखाई देगी। उदाहरण के तौर पे आप मान लीजिए कंपनी ने आपसे कोविड लोन या जीईसीएल लेकर अपने क्रेडिटर्स को कम कर दी, तो ऐसे केसेस में करंट लायबिलिटी कम हो जाएगी और टर्म लायबिलिटीज इंक्रीज हो जाएगी। NWC is represented by long term sources minus long term uses. तो जैसे ही लॉन्ग टर्म सोर्सेस इंक्रीज हो जाएगी तो NWC भी बढ़ती हुई दिखाई देगी। दूसरे तरफ अगर कंपनी ने अपने कैश एंड बैंक बैलेंस जो कि करंट एसेट होते हैं उससे अपने एसोसिएट या अन्य किसी लॉन्ग टर्म फंड्स में निवेश की तो that will become its long term uses. ऐसे हालात में आपको NWC कम होते हुए दिखाई देगी। Rule number four, balance sheet के अंदर किसी भी प्रकार के डायगोनल मूवमेंट अगर हुई तो NWC में चेंजेस निश्चित है। अगर प्रोमोटर्स इक्विटी से रॉ मटेरियल खरीदते हैं या फिर कंपनी अपने मुनाफे से रॉ मटेरियल परचेस करती है तो दोनों केसेस में लॉन्ग टर्म फंड्स इस्तेमाल होगी शॉर्ट टर्म यूजेस के लिए। ऐसे हालात में लॉन्ग टर्म सोर्सेस इंक्रीज तो होगी, लेकिन long term uses will remain unchanged. Naturally this will lead to improvement of NWC. Similarly, if a company goes for long-term investment from cash credit funded by a bank, that will increase its long-term uses without any improvement in long-term sources. और ऐसा करने पे अपने NWC को वो नीचे खींच लाएगी। बैंकर और कस्टमर के फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए ऐसे कई सारे वीडियोस हम लोग बनाते रहते हैं। उनमें से कुछ वीडियोस आपके स्क्रीन में है। ये सारे वीडियोस किताबों से काफ़ी हटके हैं, तो आप इन सभी को ज़रूर देखिए। अंत तक बने रहने के लिए शुक्रिया। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।